यूपी सरकार का एलान माता पिता से बस्तुरू की करने वाले हो जाएं सावधान यूपी की योगी सरकार लाई है ऐसा प्रावधान अगर आपने अपने माता पिता की नहीं की सेवा तो नहीं मिलेगा मेवा संपत्चिसे भी हो सकते हैं बेधखल संतान के साथ रिश्यदारों पर भी गिरेगी गाज योगी के इस कानूल से छूटेंगे पसी ने नमस्कार मेरा नाम प्राचीतिवारी है और आप देख्षार शुरू कर चुके हैं JT News ओल निट कई बार ऐसा होता है अपना घर होते हुए भी माबाप को ब्रिधास्र में रहना पड़ता है दिन भर मेहनत मज़ूरी करके अपनी रातों की नीट खराप करके जिन बच्चों को माबाप पालते हैं उनको इस काबिल बनाते हैं कि वो अपने पैरों पर खड़े हो सके वही बच्चे बड़े होकर अपने माबाप को बोच समने लगते हैं कोछ लोग माता पिता की संपती पर तो अपना अधिकार जमाते हैं लेकिन उनका खयाल नहीं रखते वे ना तो माबाप को खाना देते हैं और ना ही उन्हें पूछते हैं कई बार ऐसी वीडियो भी हमारे सामने आती है जिसमें बेटे या बहु बुजुर्ग माता पिता की सिटाई कर रहे होते हैं ऐसे लोगों के लिए योगी सरकार का ये नया कानून खत्री की घंटी साबित हो सकता है योगी सरकार माता पिता की सुरक्षा के लिहास से जल्दी एक नया कानून लाने के सयारी में है जसके अनुसार अगर बच्चे बुढ़े माता पिता का ध्धान नहीं रखते हैं तो उनको प्रतारित करते हैं तो उनकी संपति पर कोई अधिकार नहीं होगा यानि वो संपति पाने से बंचित रह जाएंगे शब्दों में कहें तो बुढ़े माबाप को परशान करने वालों से संपति ठीन ले जाएगी यूबी में अक्सर ऐसी घटनाय सामने आती रहती हैं जहां अपने ही बच्चे माबाप की देखभाल नहीं करते और उनको परशान करते हैं जिस तरह भारत में व्रिधा अस्रम की संख्यातेजी से बढ़र नहीं है वो चौकाने वाला है देश में लगबाग 1500 व्रिधा अस्रम है जहां करेब 70-1000 से भी अधिक व्रिध रहते हैं उस्तर प्रदेश की बात करें तो यहां तकरीब 25-70 जिलों में सरकार ने व्रिधा अस्रम की व्यवस्था की है इसके अलामा यहां कई निजी व्रिधा अस्रम की चलाए जा रहें बुड़े माबाप को बच्चों की प्रतारणा से बचाने के लिए उनकी देखभाल के लिए यूपी सरकार और यूपी राज विधी आयोग ने यूपी सरकार के समक्ष एक प्रस्ताव पेश किया इसके लिए राज के विधी आयोग ने वरिष्ट नागरी का रख रखाव कल्याड अग्नियम 2017 में संसोधन के लिए सरकार के समक्ष प्रस्ताव पेश किया इस प्रस्ताव के पास होने के बाद योगी सरकार का कानून एक अलग कानून बनाएगी जिसके अनुसार माता-पिता के साथ गलत व्यहवार करने वाली संतान को उनकी समपत्ती में कोई हिस्सा नहीं मिलेगा योगी सरकार जल्ठी ये कानून लाने की तयारी में है यानि जो बच्चे माबाप का अच्छे से खयाल नहीं रखते वो संपत्ति के उत्तरादिकारी नहीं होंगे इसके साथ ही अगर बच्चे या रिष्टेदार विध्ध माता पिता की सेवा उनके घर में ही रहकर नहीं करते तो बुजूर उनको बाहर निकाल सकते हैं वहीं इस प्रस्ताव पर योगी सरकार जल्द से जल्द मुहा लगा कर कानून बनाने की सयारी में है कई माता पिता इस खवर को सुनकर खुश हो रही है वहीं लोगों का कहना है कि ये एक बढ़िया कानून है इस बारे में आपकी क्या राय है क्या माता-फिता की सेवा के लिए कानूर बनाने का योगी सरकार का फैसला सही है क्या ये प्रस्ताव पारित होना चाहिए या नहीं हमें अपना प्रस्ताव नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियो के लिए बने रहेगे हमारे साथ वीडियों अच्छी लगी हो तो चैनल को फेस्बूक पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूले